आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक इंटरेस्टिंग स्टोरी की बात करेंगे। रैपर Kanye West, इन्होंने बोला कि अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव के लिए खड़े होंगे। आज हम बात करेंगे Kanye West की। क्या अमेरिका अमेरिकी अमेरिका में जो राष्ट्रपति चुनाव हो रहे हैं, अभी नवंबर में होने हैं, तो उसके लिए क्या ये उस चुनाव के लिए जा सकते हैं? क्योंकि इतना लेट इन्होंने अनाउंस किया है, और क्या इन्होंने ऐसे मजाक में कह दिया है, क्योंकि <laughs> इनका जो बिहेवियर है ना बड़ा ही अजीब टाइप का है। इनको एसेंट्रिक माना जाता है, है ना, कभी भी कुछ भी बोल देते हैं, काफी आउटस्पोकन है, ठीक है, राइटिस्ट हैं ये। डोनाल्ड ट्रंप को बहुत ज्यादा सपोर्ट करते हैं। दो हज़ार अठारह में जब डोनाल्ड ट्रंप से मिलने गए थे, आप वो देखिएगा इन्होंने उसमें क्या क्या बोला वहां पे, लेकिन सही है, सपोर्ट किया वहां पे डोनाल्ड ट्रंप को। मेक अमेरिका ग्रेट अगेन की हैट पहन के गए थे, डोनाल्ड ट्रंप से गले मिले, कोरिया पे बात की, स्कूल पे बात की, हर एक चीज पे बात की। इनकी जो वाइफ है उनका नाम है किम कार्दशियन, आपने उनका नाम सुना होगा। चार बच्चे हैं इनके। तो आज हम बात करेंगे Kanye West की ही। तो इंटरेस्टिंग लेक्चर है थोड़ा। और जब इन्होंने ये बोला कि मैं प्रेसिडेंट के लिए, वैसे कई बार ये बोल चुके हैं, ऐसा नहीं है, दो हज़ार पंद्रह में भी एम टी वी के शो में इन्होंने बोला था कि मैं प्रेसिडेंट के लिए जाऊंगा, और दो हज़ार चौबीस के लिए तो ये बिल्कुल श्योर ही थे कि मैं प्रेसिडेंट के लिए प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ूंगा। लेकिन अभी जो इन्होंने बोला दो हज़ार बीस में मैं प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ने वाला हूं। चार जुलाई को अमेरिका ने आजादी ली थी, ठीक है, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस सत्रह सौ छिहत्तर शुरू हुआ था, और फिर अगले सात सालों तक सत्रह सौ तिरासी तक अमेरिका में एक वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, मतलब एक रेवोल्यूशन हुआ था। सेटलर्स जो ब्रिटिश थे उनसे लड़ाई की, George Washington, Thomas Jefferson, Benjamin Franklin, ये सब थे, और अल्टीमेटली अमेरिका को आजादी मिली, ब्रिटिश को मार भगाया, और जो थर्टीन कॉलोनीज थी ब्रिटिश की वो कोलैप्स हो गई। और फिर हम देखते कि सत्रह सौ नब्बे में अमेरिका का संविधान बना, है ना। तो चार जुलाई को ये सब हुआ, मतलब जो डिक्लेरेशन ऑफ इंडिपेंडेंस वो चार जुलाई को सत्रह सौ छिहत्तर। तो वही Kanye West में Kanye West ने उसी समय ट्विटर पे बोल दिया कि मैं प्रेसिडेंट के लिए खड़ा होऊंगा और मैं प्रेसिडेंट चुनाव लड़ने वाला हूं, ठीक है। तो देखेंगे दोस्तों इसके क्या मायने निकाले जा रहे हैं। लेकिन जैसे ही इन्होंने अनाउंस किया, इनको ऑडियंस से तो बहुत सपोर्ट मिला भैया, डेढ़ करोड़ की इनकी फैन फॉलोइंग है ट्विटर पे, ठीक है, पैसा बहुत ज्यादा है, छह सौ तीस मिली बिलियन डॉलर की इनकी वर्थ है, तो अच्छे खासे अरबपति है ये, है ना। तो पैसे की तो कोई कमी नहीं है, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में पैसा तो ये आसानी से बहा सकते हैं, लेकिन इस समय पे ये बात करना ये कितना उचित है हम देखने हैं देखते हैं। स्टूडेंट्स को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, दोनों ही जगह आप लेक्चर की पी डी एफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। यू पी एस सी के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करिए, वहां से आप इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों सब्सक्राइब बटन पर जरूर क्लिक करिए। Study I Q education, millions and millions of views आते हैं, बट सब्सक्राइबर बेस जो है वो उतनी तेजी से नहीं बढ़ रहा है जितने व्यूज आ रहे हैं। तो डेफिनेटली बहुत सारे लोग सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, I guess एक सेकंड लगेगा, तो सब्सक्राइब पे क्लिक करिए। उसके बाद ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी I D.
देखिए Kanye West कौन है, ये अमेरिका से आते हैं, चौदह साल से अमेरिका में रह रहे हैं। एटलांटा में जन्म हुआ, जॉर्जिया में पले बढ़े। मुश्किल था इनका जीवन, बचपन में ही माता और पिता का डाइवोर्स हो गया। बताते हैं कि मैंने कभी मेल एनर्जी अपनी लाइफ में देखी ही नहीं। काफी आउटस्पोकन है ये, ठीक है। ब्लैक्स के लिए भी बोला, यहां तक जॉर्ज बुश को दो हज़ार पाँच में उन्होंने बोल दिया था कि जॉर्ज बुश तो ब्लैक पीपल के लिए केयर ही नहीं करते हैं, ठीक है। लेकिन ज्यादातर जो इनका झुकाव रहता है राइटिस्ट है ये, ठीक है। मेक अमेरिका ग्रेट अगेन को बिल्कुल सपोर्ट करते हैं, है ना, और लिबरल्स लिबरल्स को भर भर के अटैक करते हैं, ठीक है। अमेरिकन रैपर हैं, सिंगर हैं, सॉन्ग राइटर हैं, रिकॉर्ड प्रोड्यूसर है, कंपोजर है, एंटरप्रेन्योर और फैशन डिजाइनर है। तो इतना सब कुछ है इनके पास। और आपको बता दूं इक्कीस ग्रैमी अवार्ड मिले हैं इनको। मोस्ट अवार्डेड आर्टिस्ट, अगर म्यूजिक की बात करें तो ग्रैमी अवार्ड सबसे बड़ा होता है, समझ लीजिए जैसा ऑस्कर वैसा ग्रैमी, ठीक है। और एक सौ चालीस मिलियन रिकॉर्ड्स इनके बिके हैं पूरी दुनिया में। टाइम मैगजीन ने इनको और इनकी वाइफ किम कार्दशियन को टॉप हंड्रेड इन्फ्लुएंशियल सेलिब्रिटीज में इनकी, मतलब टॉप हंड्रेड इन्फ्लुएंशियल पर्सन्स में इनको जगह दी। तो आप समझ सकते हैं अच्छा खासा इनका प्रभाव है अमेरिका पे और पूरी दुनिया पे, ठीक है। इनके गाने बहुत ज्यादा फेमस है। कुछ फेमस गानों की बात करें, हाँ कॉलेज ड्रॉप आउट है ये, ठीक है, इन्होंने कॉलेज छोड़ दिया था। अगर इनके फेमस गानों की बात करें तो late registration, graduation, heart break, my beautiful twisted fantasy, फिर Yeezus, the life of Pablo, ये जीसस is king, ये बहुत सारे ऐसे गाने हैं जो हिट हुए, ठीक है। और काफी इसमें रैप सॉन्ग्स हैं। अब दोस्तों क्या है कि Kanye West जो है वो बहुत अमीर है, ठीक है। इनकी नेटवर्थ मैंने बताया ना billions and billions of dollar की है और बहुत तगड़ी इनकी फैन फॉलोइंग है। अब इन्होंने बोल दिया, वैसे तो कई बार ये बोल चुके हैं, ऐसा नहीं है कि पहली बार बोला। दो हज़ार पंद्रह में जैसा कि मैंने बताया पॉलिटिक्स में काफी रहते हैं ये, ठीक है। Kanye West जो है कई बार कंट्रोवर्सी, अवार्ड शो में कंट्रोवर्सी, कई बार मीडिया में कंट्रोवर्सी, कई बार कंट्रोवर्सी कर देते हैं Kanye West, और पॉलिटिक्स में भी रहते हैं। तो इन्होंने बोला है कि मैं प्रेसिडेंशियल चुनाव के लिए, मतलब जो अभी नवंबर में प्रेसिडेंशियल चुनाव होने वाले हैं उसके लिए खड़ा होऊंगा। इतना आसान नहीं है दोस्तों। देखिए अमेरिका की बात करें तो प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए आपको बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। अमेरिका में दो बहुत दो बड़ी पार्टी हैं, आपको पता ही है, एक है डेमोक्रेट्स, डेमोक्रेटिक पार्टी, ठीक है, दूसरे हैं आपके रिपब्लिकन, जिससे डोनाल्ड ट्रंप आते हैं। डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिकन, और इस बार बड़ी कड़ी टक्कर है Donald Trump versus Joe Biden. Joe Biden की बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, आप जरूर देखिएगा। तो जो बाइडन डेमोक्रेट है, डोनाल्ड ट्रंप रिपब्लिकन है, तो बड़ी कड़ी टक्कर है। और ये बताया जा रहा है कि इस समय डोनाल्ड ट्रंप की कुर्सी खतरे में है।
बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि डोनाल्ड ट्रंप ये चुनाव नहीं जीतने वाले हैं, क्योंकि लोगों का गुस्सा अमेरिका नंबर वन पे है। कोविड का ऐसा मिसमैनेजमेंट किया है, ऊपर से ऊल जलूल सुझाव डोनाल्ड ट्रंप के लोगों पे भारी पड़ गए हैं। तो लोग बहुत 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 ज्यादा डोनाल्ड ट्रंप से जो मिसमैनेजमेंट हुआ है, डॉक्टर एंथोनी फौची के बारे में मैंने बताया था, वो रिपोर्ट मैंने कवर किया, आप देखिएगा। सीधा जो मेडिकल एसोसिएशन है डोनाल्ड ट्रंप उससे भिड़े हुए हैं, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को तो वो सब पॉलिटिक्स के लिए करते हैं, ठीक है, उनको तो चाहिए कि इकोनॉमी खोल दे क्योंकि लोग वहां पे डिमांड कर रहे हैं। तो जो मिसमैनेजमेंट हुआ है वहां पे कोविड का, अमेरिका नंबर वन पे है, आप समझ रहे हैं। तो डोनाल्ड ट्रंप वैसे ही बहुत ज्यादा खतरा लग रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप जीतने नहीं वाले, है ना। दूसरी चीज ये है कि अगर हम बात करें अमेरिका की पार्लियामेंट का, देखिए तो अमेरिका का जो अपर हाउस है उसको कहते हैं सेनेट। सेनेट में सौ सीटें हैं। देखिए अमेरिका में टोटल पचास स्टेट हैं, और अगर आपको प्रेसिडेंशियल चुनाव के लिए खड़ा होना है, मतलब प्रेसिडेंशियल चुनाव लड़ना है, तो आपको हर पचास, ये जो पचास स्टेट है, बैलेट एक्सेस होना चाहिए। मुश्किल होता है, इसीलिए ये जो अनाउंसमेंट है ये काफी पहले किया जाता है और बाकायदा एक साल का पूरा प्रोसेस होता है। उसके सबसे पहले तो आपको पार्टी में ही लड़ना होता है, पार्टी के ही जो कैंडिडेट होते हैं, उसके बाद वहां से जो भी कैंडिडेट जीते उनको प्रेसिडेंशियल चुनाव के लिए आगे किया जाता है। फिर हम ये देखते हैं कि पूरी कैंपेन होती है, मनी रेजिंग की जाती है कि पैसा कहां से रेज किया जाए, मीडिया कैंपेनिंग होती है, डिबेट्स होती हैं, तो बाकायदा एक साल का पूरा सफर होता है। इसीलिए आप देखते हैं कि प्रेसिडेंट का जो चुनाव होता है वो एक साल पहले से उसकी तैयारी शुरू हो जाती है। अमेरिका की अगर बात करें तो केनिया Kanye West जो है ये बोल रहे हैं एंड टाइम पे आके, जुलाई में आके बोल रहे हैं कि मैं तो चुनाव लड़ने वाला हूं। तो लोग इसको मजाक में ही ले रहे हैं, ठीक है, लेकिन क्या पता भाई सीरियस हो, है ना, क्योंकि इतने बड़े सेलिब्रिटी हैं और इससे पहले भी कई बार बोल चुके हैं कि मैं तो अमेरिका के प्रेसिडेंट का चुनाव लड़ूंगा, है ना, तो क्या पता सीरियस हुआ। उन्होंने ये बोला भी बाकायदा, उन्होंने ट्वीट किया कि we must now realise the promise of America by trusting God, unifying our vision and building our future. हमको अमेरिका पे रिलाई करना चाहिए, भगवान पे भरोसा करना चाहिए और हमारे विजन को यूनिफाई करना चाहिए और एक नए भविष्य को बनाना चाहिए। ये उन्होंने ट्वीट किया। I am running for the president of the United States, ये ऐड कर दिया। अब ये जो ऐड किया, एलॉन मस्क ने तो तुरंत इनको सपोर्ट दे दिया कि मैं तुम्हारे साथ हूं भैया, बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। किम कार्दशियन जो इनकी वाइफ है, उन्होंने सपोर्ट दे दिया कि हाँ बिल्कुल खड़े हो, हम भी तुम्हारे साथ हैं। आप समझ रहे हैं। तो ये वैसे तो ये मुझे समझ में नहीं आ रहा कि क्या है, मजाक है कि वाकई सीरियस है। लेकिन अगर हम प्रैक्टिकली देखें तो Kanye West का बहुत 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 इस समय बहुत मुश्किल है प्रेसिडेंट इलेक्शन के लिए खड़ा होना, ठीक है, बहुत मुश्किल है क्योंकि इतना लेट उन्होंने अनाउंस किया है। सबसे पहले तो आपको बहुत सारे साइंस चाहिए, यहां तक कि फेडरल इलेक्शन कमीशन में इनका नाम तक रजिस्टर नहीं है, ठीक है। जो एफ ई सी का डेटाबेस है वो कान्या डीज नट्स वेस्ट इस नाम से, बल्कि ये नहीं है कोई दूसरे हैं, इस नाम से रजिस्टर है।
जो कैंडिडेट है, लेकिन इन्होंने भी कोई पैसा अभी तक रेज नहीं किया है। खैर, Kanye West के लिए पैसे की कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पैसा तो Kanye West के पास बहुत बहुत ज्यादा है, ठीक है। वैसे आपको लगता होगा कि अमेरिका में खाली दो ही पार्टी है, लेकिन अमेरिका में बहुत सारी पार्टी है। अमेरिका में मल्टी पार्टी है, ग्रीन पार्टी भी है, आप इंडिपेंडेंट निर्दलीय भी खड़ी हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दबदबा जो है, अगर आप हिस्ट्री देखें अमेरिका की, मैंने तो अमेरिका की पूरी हिस्ट्री कवर की है, जितने भी राष्ट्रपति है सबकी बायोग्राफी कवर की है। तो अगर आप हिस्ट्री देखें अमेरिका की, तो वहां पे या तो रिपब्लिकन रिपब्लिकन अब्राहम लिंकन वाली पार्टी, या फिर डेमोक्रेट जॉर्ज वॉशिंगटन वाली पार्टी। तो आप समझ रहे हैं, तो यही दो पार्टी का, किसी भी देश में दो ही पार्टी, अगर वहां पे डेमोक्रेसी है तो दो मेन पार्टी या मैक्सिमम तीन वही लीड करती है। फिर दो हज़ार पंद्रह में भी इन्होंने एक शो में बोला था, ठीक है, एम टी वी म्यूजिक अवार्ड से, तब इन्होंने बोला था कि मैं दो हज़ार बीस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए जाऊंगा। और उसके बाद दो हज़ार मतलब नवंबर आते आते इन्होंने बोला था कि नहीं नहीं दो हज़ार चौबीस के प्रेसिडेंशियल जो इलेक्शन है तब मैं जाऊंगा। ऐसा नहीं है कि अमेरिका में जो एक्टर है वो चुनाव नहीं लड़ते, इनफैक्ट एक्टर का चुनाव लड़ना बहुत सही होता है। आप भारत में देखिए, साउथ में तो आप देखिए ना, एम जी रामचंद्रन हो गए, इधर जयललिता हो गई, ये सब देखिए, ये सब एक्टर्स हैं और ये जीते भी चुनाव, और सिर्फ जीते ही नहीं, बहुत ही भारी बहुमत से जीते और लंबे समय तक रहे, है ना, बहुत वक्त तक रहे। इन सबकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है। अमेरिका में भी रोनाल्ड रीगन जो है, जिनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है, रोनाल्ड रीगन भी एक्टर थे, एक्टर टर्न्ड पॉलिटिशियन थे, लेकिन रोनाल्ड रीगन के बारे में यह बोला जाता है कि वो बहुत वक्त से पॉलिटिकल एक्टिविस्ट थे, ठीक है। वो एक्टर भी थे लेकिन साथ ही साथ पॉलिटिक्स में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व थे, ठीक है। एक्टर जो था वो उनका सेकेंडरी एक्टिंग उनका सेकेंडरी करियर था, प्राइमरी करियर उनका पॉलिटिक्स ही था। और जब दो हज़ार पंद्रह में इन्होंने एम टी वी जो म्यूजिक अवार्ड्स थे उसमें ये कहा कि मैं प्रेसिडेंशियल इलेक्शन के लिए जाऊंगा, तब सब हंसने लगे वहां पे। तब इन्होंने एक और चीज बोली थी कि अरे यार अगर मैं जीतूंगा, आप सब हंस क्यों रहे हैं, मैं जीतूंगा तो कितनी सारी जॉब क्रिएट करूंगा, साथ ही साथ मैं दौड़ूंगा नहीं मैं चलूंगा, है ना। तो ये लगता है बहुत ही प्रेसिडेंशियल इलेक्शन को लाइटली लेने ले रहे हैं कि मतलब ऐसे ही है, ठीक है। फिलहाल जैसा कि मैंने बताया कि बहुत ही मुश्किल है, it is nearly impossible, क्योंकि आपको बहुत सारे, अगर आपको एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी, क्योंकि किसी पार्टी से तो है नहीं Kanye West, हालांकि आपको यह भी बता दूं कि Kanye West को डेमोक्रेट्स ने welcome भी किया है, है ना, क्योंकि डेमोक्रेट्स को सपोर्ट करते हैं Kanye West. भले ही दो हज़ार अठारह में डोनाल्ड ट्रंप से मिलके आए, लेकिन कहीं ना कहीं इनका झुकाव डेमोक्रेट्स की तरफ दिखता है। और ये इन्होंने बाकायदा बोला था कि people expect that if you are black you have to be Democrat, है ना। हालांकि इसके बारे इसके बाद भी इन्होंने लंबा चौड़ा सेंटेंस दिया था, लेकिन डेमोक्रेट्स की तरफ इनका झुकाव है। और डेमोक्रेट्स ने तो बोला कि आप हमारी पार्टी में आ जाओ, लेकिन अभी किसी भी पार्टी में नहीं है ये, कोई भी पार्टी से ये नॉमिनेशन फाइल नहीं कर सकते। तो अब एक ही रास्ता बचता है, इन निर्दलीय लड़ जाए, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट, बट उसमें भी बहुत ज्यादा मुश्किल है, ठीक है, क्योंकि अभी बहुत सारे जो स्टेट्स हैं वहां पे नॉमिनेशन की जो डेट है वो ऑलरेडी चली गई है। साथ ही साथ आपको सर्टेन अमाउंट ऑफ सिग्नेचर्स लगेंगे, बहुत मुश्किल है, बहुत सारे साइंस लगेंगे जो इस समय अभी जुलाई आ गया है और नवंबर में इलेक्शन है, इस समय बहुत ज्यादा मुश्किल है, आप समझ रहे हैं। तो अब हम देखेंगे कि आगे क्या होता है, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये शायद एक मजाक भी हो सकता है, सीरियस तो ऐसा नहीं लग रहा है कि ये होंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत लेट इन्होंने अनाउंस किया है। हाँ, दो हज़ार चौबीस के लिए हो सकता है ये चले जाए। अब इस न्यूज पे खबर हमारी बनी हुई है, अब आगे जो भी अपडेट्स होंगी वो हम आपको बताएंगे। फिलहाल ये लेक्चर था, I hope आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत।